तो स्वागत है दोस्तों, मैं हूं आपके साथ RK technical. इस वीडियो में बताऊंगा दोस्तों आपके मोबाइल में जो एड्स आती हैं, आप Realme, Xiaomi जितने चाइनीज़ मोबाइल आ चुके हैं दोस्तों में बहुत ज़्यादा भर भर के एड्स आ रही हैं, उन एड्स को आप कैसे ब्लॉक कर सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, इस वीडियो में आपको पूरा बताऊंगा आप किस तरीके से जो एड्स आती है आपके मोबाइल में, चाहे आप वीडमेट यूज़ कर रहे हो या फिर यूट्यूब तक यूज़ कर रहे हो दोस्तों, अननोइंग एड्स आपको सामने में ही दिखाई दी जाती हैं और बहुत बेकार लगता है, उसको आप कैसे बंद कर सकते हैं। तो सबसे पहले दोस्तों अपना सेटिंग आपको ओपन कर लेना है। सेटिंग ओपन करने के बाद आपको एडिशनल सेटिंग्स में आ जाना है। उसके बाद आपको दिख जाएगा दोस्तों गेट रिकमेंडेशन का ऑप्शन। इस ऑप्शन को दोस्तों आपको एनेबल रहेगा, इसको डिसेबल कर लेना है कुछ इस प्रकार से। इसको डिसेबल करने के बाद दोस्तों आपकी जो आधी एड्स है आनी वो बंद हो जाएगी। आप अगर जो भी डिवाइस आप यूज़ कर रहे हैं उसमें एड्स आनी आपकी इस सेटिंग को ऑफ करते ही बंद हो जाएगी। अब दोस्तों थर्ड पार्टी एप्लीकेशन जैसे यूट्यूब, इंस्टाग्राम, इन सब में ऐड के बंद करने के लिए दोस्तों आपको सबसे पहले यहाँ पर प्ले स्टोर ओपन कर लेना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको सर्च करना है ग्रीनीफाई। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पर आपको प्ले स्टोर में सर्च कर लेना है ग्रीनीफाई एप्लीकेशन कुछ इस प्रकार से। दोस्तों ये एप्लीकेशन इसको मैंने पहले से इंस्टॉल अपने डिवाइस में कर लिया है, आपको भी अपने डिवाइस में इसको इंस्टॉल कर लेना है दोस्तों। Then आपको दिखेगा दोस्तों ऊपर में प्लस का सिंबल, प्लस का सिंबल पे आप जैसे क्लिक करेंगे दोस्तों यहाँ पर आपको शो मोर ऐप्स पे क्लिक कर लेना है। Then ये सभी एप्लीकेशन को दोस्तों थर्ड पार्टी एप्लीकेशन को लोड लेना स्टार्ट कर देगा कुछ इस प्रकार से। तो देखिए दोस्तों इतने सारे एप्लीकेशन हैं, इन सबको आपको वन बाय वन करके सेलेक्ट कर लेता है, मैं कर लेना है। मैं जल्दी से कर लेता हूँ सेलेक्ट, आपको भी कुछ इस प्रकार से वन बाय वन करके सबको सेलेक्ट कर लेना है। तो इस प्रकार से दोस्तों ये देखिए जितने भी थर्ड पार्टी एप्लीकेशन है यहाँ पर आपको देखने को मिल रही है, फोटोज़ या फिर इंस्टाग्राम यहाँ पर देखने को मिल रहा है, इन सबको सेलेक्ट कर लेना है। इनमें बहुत ज़्यादा एड्स आती हैं दोस्तों, इन सब एड्स को ब्लॉक करने के लिए ये मेथड आप जरूर ट्राई करिए, आपके में सक्सेसफुली वर्क करेगा। इन सबको दोस्तों सेलेक्ट करने के बाद आपको नीचे में दिख जाएगा हाइब्रिड का ऑप्शन ग्रीन कलर के, इसमें कंटिन्यू पे आप जैसे क्लिक करेंगे दोस्तों यहाँ पर आपको रीडायरेक्ट कर देगा, ये परमिशन मांगेगा। परमिशन आपको कैसे देनी है दोस्तों, आपको नीचे आ जाना है। नीचे आने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको दिख जाएगा ग्रीनीफाई, यहाँ पर ये देखिए कुछ इस प्रकार से इसको दोस्तों ग्रीनीफाई एमिनेटेड हाइब्रेशन को आपको परमिशन दे देना है, एनेबल कर लेना है। इतना करने के बाद दोस्तों यहाँ पर से हमारा ग्रीनीफाई से काम हो चुका है कंप्लीट। अब दोस्तों आपको फिर से एक बार अपनी सेटिंग ओपन करनी है। सेटिंग ओपन करने के बाद दोस्तों नीचे आना है। नीचे आने के बाद आपको दिख जाएगा दोस्तों कनेक्शन एंड शेयरिंग, यहाँ पर आपको ओपन कर लेनी है। Then again आपको दिख जाएगा दोस्तों प्राइवेट DNS का ऑप्शन, ये आपके में ऑफ रहेगा, इसको दोस्तों आपको ऑटो पे लाके सेलेक्ट करके छोड़ देना है। इतना करने के बाद दोस्तों एक बार फिर से नीचे आना है। उसके बाद दोस्तों आपको फिर से एडिशनल सेटिंग्स में जानी है। Then again आपको यहाँ पर डेवलपर ऑप्शन आपको ओपन कर लेना है। मैं बता चुका हूँ डेवलपर ऑप्शन कैसे ओपन करना है। बिल्ड नंबर पे 7 टाइम प्रेस करेंगे आपका डेवलपर ऑप्शन ओपन हो जाएगा। ये देखिए दोस्तों आपको नीचे आना है। उसके बाद आपको नीचे में यहाँ पर एक दिख जाएगा दोस्तों ऑप्शन वायरलेस डिस्प्ले सर्टिफिकेशन, ये वाला ऑप्शन दोस्तों आपके में डिसेबल रहेगा, इसको ऑन कर लेना है। तो अब दोस्तों आपके डिवाइस में जो एड्स आ रही थी वो पूरी तरीके से बंद हो जाएगी और आपका डिवाइस स्मूथ वर्क करेगा विदाउट एड्स, बिना कोई बेकार की एड्स देखिए अपना डिवाइस आप यूज़ कर सकते हैं। तो इस प्रकार से यदि दोस्तों मेरे वीडियो कैसा लगा वीडियो नीचे में कमेंट, चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक करना बिल्कुल नहीं भूले, क्योंकि इसी प्रकार की वीडियो मैं लाता रहता हूँ। धन्यवाद, thanks for watching.